तो panchayat series का नया सीजन लॉन्च हो चुका है। आपने देखा है पिछले सीजन्स में किस तरीके से जनगण मन भी रिसाइट करने में एक महिला सरपंच को प्रॉब्लम्स हो रही थी। मतलब कि हमारे यहाँ पर पंचायतों में कुछ विफलताएं हैं, लेकिन साथ-साथ ये सीरीज आपको एक उम्मीद की किरण भी दिखाती है। वही किरण जो आपको गांधी जी दिखाया करते थे अपने स्वराज के आइडिया से, इस ड्रीम से। कैसे गांधी जी मानते थे कि हम कभी ना कभी राम राज्य को प्राप्त कर सकते हैं, एक ऐसा राज्य जहां पर लोग नैतिक तौर पर बहुत ज्यादा मजबूत हैं और इसीलिए उन पर शासन करने के लिए आपको मजबूत कानून, मजबूत केंद्रीय प्रणालियां जैसे कि पुलिस का सिस्टम, सुरक्षा बलों का आंतरिक सुरक्षा के लिए सिस्टम, ऐसा कुछ भी आपको नहीं चाहिए होगा। ताकतों को आराम से विकेंद्रीकरण कर दीजिए, हर एक ग्राम पंचायत को ताकत दे दीजिए। लोग अगर नीतिगत होंगे, मॉरल होंगे, एथिकल होंगे तो अपने आप खुद का गवर्नेंस, खुद का प्रशासन खुद कर लेंगे। बिल्कुल एक महासमुद्र की तरह जिसमें सारी बूंदें बराबर हैं, लेकिन सारी ही बूंदें समुद्र बनाने में उतना ही सहयोग किया करती हैं। यही आइडिया इन्होंने संवैधानिक सभा बनते टाइम, संविधान बनते टाइम भी कहा। डॉक्टर अंबेडकर जी आप जानते हैं इसके रिटर्न में क्या कहेंगे कि सबसे पहले देखो विलेजेस डेंस ऑफ इग्नोरेंस है, जहां पर जाति और सारी कुप्रथाएं चलती हैं ऐसी, तो आप ये ना कहिए कि हम पंचायती राज के संस्थानों को ऐड करेंगे, नहीं, हम एक केंद्रीय प्रणाली बनाएंगे। ये अंबेडकर जी का रिस्पॉन्स था। और अंबेडकर जी ऑफ कोर्स आप देखिए फादर ऑफ constitution है, तो डिबेट यहां पर रुक जाएगी। लेकिन फिर भारत इस आइडिया पर चलने लगेगा। क्यों? क्योंकि इस आइडिया का महत्व अब दुनिया भर में रिकॉग्नाइज जाना जाने लगा है। कैसे? देखिए, जब लोकल लेवल पर आप लोगों को एंगेज करते हैं तो पार्टिसिपेशन, सहभागिता बढ़ती है, लोगों को समझ आता है प्रशासन में क्या कमियां हैं और किस तरीके से हर एक स्कीम को लागू करने में कितनी प्रॉब्लम्स आपको निकल कर आ सकती हैं। और इसलिए लोग फिर अनरियलिस्टिक डिमांड नहीं करेंगे अपने पॉलिसी मेकर्स से, नीति बनाने वालों से। उन्हें गांधी जी या उन्हें राजा राम नहीं समझेंगे और खुद अपना व्यवहार का भी बर्ताव करने की कोशिश करेंगे, चेंज करने की कोशिश करेंगे अपने व्यवहार को भी। लेकिन साथ-साथ जब ये प्रशासन में ज्यादा सहभागिता करेंगे तो अपनी प्राथमिकताओं को ज्यादा बेहतर तरीके से बता सकेंगे। अब भारत में शहरी क्षेत्रीय निकाय, अर्बन लोकल बॉडीज को विकेंद्रीय ताकतें देने के लिए लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ बयासी, 1882 में एक प्रस्ताव दिया था और इसी प्रस्ताव के बाद शहरी निकाय यहां पर उभर कर आने लगे। बाद में चलकर इन शहरी निकायों के इलेक्शन से काफी राष्ट्रपति, राष्ट्रवादी जैसे कि सुभाष चंद्र बोस वगैरह भी निकल कर आए, इन्हीं शहरी निकाय के प्रशासनों का इस्तेमाल करते हुए।
फिर आजादी आ गई। अब आजादी के बाद देखिए जवाहरलाल नेहरू जी चाहते थे कि पंचायतों को लाया जाए और इसीलिए 1959 में इन्होंने खुद नागौर की पंचायत का फीता काटा, इनॉग्रेट किया। और ये, ये उसी का एक हिस्टोरिक फोटो है, ऐतिहासिक पिक्चर है। अब लेकिन जवाहरलाल नेहरू जी ना बहुत नाइव थे टू सम एक्सटेंट। ये क्या मानते थे कि हम पंचायतों को मजबूत करने के लिए सारी ताकतें बीडीओ, ब्लॉक डेवलपमेंट अधिकारियों को दे देते हैं, ias अधिकारी। अब एक जिले में ias अधिकारी राजा माना जाता है, एक ब्लॉक में एक बीडीओ राजा माना जाता है, वो कभी अपनी ताकत पंचायतों के साथ साझा करेगा नहीं। ये वही ias IPS अधिकारी हैं बाय the way, ये वही ब्यूरोक्रेट्स हैं जिनको अंग्रेजों ने प्रशिक्षण दिया। आजाद भारत के बैच के भी उस टाइम पे ब्यूरोक्रेट्स निकलने लगे, लेकिन इनका माइंडसेट, इनकी सोच तो अंग्रेजी थी ना। ये कैसे एक ऐसे आइडिया को एक्सेप्ट करेंगे, उसे मंजूरी देंगे जहां पर इनका जो भूमिका है वो भी कम हो रही है और इनकी भूमिका को देश के सुधार के लिए और लोगों के विकास के लिए माना जा रहा हो। इसके पहले तो ये जी हुजूरी करने वाले लोग थे। और उसी के बाद देखिए बहुत सारी ऐसी समितियां भी लाई गई, बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, इंदिरा गांधी के टाइम पर कुछ अलग, मोरारजी देसाई के टाइम पर कुछ अलग, जो भी है। लेकिन दो समितियां बाद में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। देखिए ये है यहाँ पर लक्ष्मी माल सिंघवी, बहुत ही इंपॉर्टेंट ज्यूरिस्ट थे और बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन थे। इनकी एक समिति बनाई गई थी जिन्होंने ये कहा कि सबसे पहले संविधान में पंचायतों को लाइए, अगर पंचायतों को मजबूत करना चाहते हैं। हर एक राज्य सरकार अपनी मनमर्जी से पंचायतों का सिस्टम चला रही है, कुछ भी उलुल जुलुल। अगर इसको बंद करना है तो सबसे पहले इन्हें संविधान में लेकर आइए और एक ढांचा बनाइए, एक तीन टीयर का एक बराबर ढांचा बनाइए जहां पर तीन लेवल्स होंगे और महिलाओं को आरक्षण दीजिए। इसमें महिलाओं को सशक्त करने की जरूरत है। जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजातियों का आरक्षण है उन्हें भी यहां पर दीजिए। और यही बाद में थुंगॉन, ये हमारे एक पुराने मिनिस्टर हैं पीके थुंगॉन, इनकी भी कमेटी 1980 के दशक में, दोनों की 1980 के दशक में, इन्होंने भी सेम बातें कही। और उसके बाद से हम क्या लाए, हमने कोशिश की पंचायतों का एक संवैधानिक हम संशोधन ले आए और फिर सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ संवैधानिक संशोधन पास होकर हमें पंचायत का पूरा एक ढांचा दे देता है कि ठीक है, कुछ गांवों के ग्रुप, जैसे हर दो गांव या हर थोड़े-थोड़े गांवों के ग्रुप में, समूह में आप क्या बनाएंगे, एक ग्राम सभा बनाएंगे और उस ग्राम सभा से एक सरपंच चुनाव होकर आएगा। अब इसके ऊपर एक दूसरा टीयर होगा और उसके ऊपर भी एक तीसरा टीयर होगा। जो सरपंच होगा और जो गा-, ग्राम सभा होगी पूरी आपकी, सरपंच पंचायत पूरे जो पंच होंगे पांच उस पर्टिकुलर ग्राम सभा के, वो यहाँ पर इलेक्ट करेंगे दूसरे टीयर के लोगों को, दूसरे टीयर के, तीसरे टीयर के लोगों को, और इस तरीके से पूरा टीयर चलेगा। महिलाओं को 33% का आरक्षण मिलेगा और साथ-साथ आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजातियों को भी आरक्षण देंगे। हर समय-समय पर चुनाव 5 साल में करवाना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। इनको देखेगा हमारा राज्य चुनाव आयोग, स्टेट इलेक्शन कमीशन। तो ऐसे अलग-अलग प्रावधान इसमें निकल कर आए, शहरी प-, अ, सेवेंटी फोर्थ संवैधानिक संशोधन में भी और सेवेंटी थर्ड में भी।
बट क्या ये इस टाइप से महिलाओं का आरक्षण या फिर ये जो प्रावधान है, क्या ये सक्सेसफुल रहे? एक पिक्चर देखिए, ये देखिए एक सरपंच के चुनाव की इलेक्शंस हैं, मतलब पिक्चर है, जहां पर ये ये जो एग्जैक्टली चुनाव क्षेत्र है ये आरक्षित है। अब महिला कैंडिडेट सिर्फ और सिर्फ यहां पर दिखावे के लिए है, एक्चुअल में इनका काम करने वाला है इनका पति, इसलिए इसे कहा जाता है सरपंच पति की प्रणाली। इस टाइप के पिक्चर्स पूरे देश में पंचायत स्पेशली नॉर्दर्न इंडिया में देखे गए। ऐसा ही एक पिक्चर एक और देख लीजिए, सेम यहाँ पर भी कहानी, महिला उम्मीदवार के साथ साथ पुरुष उम्मीदवार भी हैं। ये बताने के लिए कि देखो महिला सिर्फ एक शो ऑफ है, क्योंकि सरपंच पति या पंचायत पति है, पंच का पति ही सब कुछ संभालेगा, सरपंच का पति ही सब कुछ संभालेगा। ये तो चलो ठीक है, संवैधानिक तौर पर मान्यता है औरतों को 33% आरक्षण है, तो ठीक है भैया, इनको भी आगे पोस्टर में खड़ा कर दिया। इस टाइप से कुछ कुछ बताया जा रहा है। लेकिन सक्सेसफुल एग्जाम्पल्स भी हैं, ये फातिमा भी है। देखिए तेलंगाना की एक छोटी सी ग्राम पंचायत में सरपंच हुआ करती थी। 1998 के आसपास क्या हुआ, इन्होंने एक स्कीम चालू की अपने गांव में, महिलाओं की मिलकर सेविंग की स्कीम, बचत करने की स्कीम। और ये सारी बचत होकर हुआ क्या, ये सारे पैसे इकट्ठा हुए और अब ये जो फंड है, कोष है, हर साल इसमें कंट्रीब्यूशन आता है महिलाओं का, गांव के लोगों का, इनका खुद का। और ये फंड दिया जाता है औरतों को प्रशिक्षित करने में, जो औरतें पढ़ी लिखी नहीं है उनको पढ़ाने में, बच्चियों को पढ़ाने में, अलग अलग काम करने में। और इसीलिए इन्हें अवार्ड भी मिला था यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा। लेकिन कुछ ऐसे फेलियर्स हैं जो यहां पर, ये जो फेलियर्स हैं इससे कहीं ज्यादा शायद इंपॉर्टेंट फेलियर्स हैं। कहीं पर महिलाओं ने बहुत सक्सेसफुल रोल निभाया है, जैसे हरियाणा। हरियाणा में आप देखिए 2016 में एक न्यूज आई थी, हरियाणा सरकार ने एक कदम उठाया था कि जो भी पंचायतें यहां पर महिलाओं को आरक्षित करती हैं और पूरी पंचायत में महिलाओं को खड़ा करती हैं, और वो भी अनअपोज्ड, मतलब चुनाव नहीं करवाएंगे, महिलाओं को सीटें दे देंगे, तो उनको 11 लाख एक्स्ट्रा पैसे मिलेंगे। और आप देखिए हिसार, भिवानी वगैरह में ऐसी पंचायतें बनी हैं और इन्होंने अच्छा काम भी करके दिखाया, लड़कियों की शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छे काम दिखाए। ठीक है भाई साहब, कोई बात नहीं। तो यहाँ मिक्स्ड रिजल्ट है, बट एक रिजल्ट ऐसा है जो बहुत ही सैड करने वाला है। एक रिपोर्ट थी मणिशंकर अय्यर समिति रिपोर्ट। मणिशंकर अय्यर ये कांग्रेस के पॉलिटिशियन थे, इन्हीं के द्वारा हेडेड, 2012 के आसपास की बात है। इन्होंने कहा कि जिस तरीके से आपने पंचायती राज प्रणाली को लागू किया है उससे बेहतर लागू ना करते और लोगों का विश्वास पंचायतों पे कायम रहता, एटलीस्ट अगर पंचायतें होती नहीं, इससे बेटर कि आप लागू ही नहीं करते, इतना बेकार प्रणाली आपने लागू कर दी। ये इनके हिसाब से कैसे?
भ्रष्टाचार की वजह से। भ्रष्टाचार कैसा? देखिए, लोकल लेवल पर पहले क्या हुआ करता था, ias आईपीएस अधिकारी का भ्रष्टाचार कहा जाता था। अब कहा जाता है कि सरपंच ias आईपीएस ब्यूरोक्रेट के साथ मिलकर भ्रष्टाचार कर रहे हैं। और ऐसे ही ऐसी स्कीमें जहां पर केंद्र से पैसा आता है वहां पर सरपंच पंच लोग लोगों के साथ मिलकर भ्रष्टाचार करके उस स्कीम का हिस्सा खुद भी खाते हैं। जैसे मनरेगा, अब एक माइग्रेंट वर्कर जो मुंबई में रहकर काम कर रहा है और दिहाड़ी मजदूरी के लिए मनरेगा में नहीं आ रहा, लेकिन सरकार अगर पैसा भेज रही है तो वो सरपंच के साथ सेटिंग कर लेंगे कि ठीक है, हम दिखा देंगे कि तूने काम किया है, हालांकि तू मुंबई में है, आधा पैसा तू रख लेना, आधा पैसा हमें दे देना। तो इस टाइप से लोकल लेवल पर देखिए, झारखंड में यहाँ पर एक चीज निकल कर आई थी कि जो टॉयलेट्स माने जा रहे थे कि स्वच्छ भारत मिशन के हिसाब से टॉयलेट्स बनाए गए, वो टॉयलेट्स एक्चुअल में थे ही नहीं जब आप वहां पर एक्चुअल में गए, और वहां पर पानी भी नहीं था। बट ऐसा हर जगह नहीं हुआ है। देखिए केरला की सरकार, केरला में कोविड के टाइम पीरियड पर ऐसी गतिविधियां हो रही थी जिससे कोविड से लड़ने में बहुत ज्यादा मदद मिली। क्यों? क्योंकि पंचायतें बहुत सशक्त हैं, केरला की सरकार ने ताकतों का विकेंद्रीकरण बहुत कर रखा है। लेकिन अभी हमने कहा कि पंचायतें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक मान्यता उनको दी गई है, तो ये ताकतों का विकेंद्रीकरण राज्य सरकारों पर फिर क्यों निर्भर है? क्योंकि जो हमने संवैधानिक संशोधन किया था सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ के द्वारा, सेवेंटी थर्ड के द्वारा हमने जो पंचायत के लिए, विलेजेस के लिए जो यहां पर आरक्षण किया था, वो एक हाफ बेक्ड स्ट्रक्चर था। जैसे एक केक जिसे आपने गर्म किया लेकिन आधा ही बेक किया और आधा कच्चा छोड़ दिया, जैसे एक ढांचा, एक हड्डी का ढांचा जिसमें मांस और रक्त नहीं है और सिर्फ और सिर्फ हड्डियां दिखाई दे रही हैं, बाकी सारा जो ढांचे का मांस और रक्त था वो भरना था राज्य सरकारों को। क्या वो राज्य सरकारें भरेंगी? नहीं। क्यों? क्योंकि राज्य सरकारें खुद परेशान होती, ममता बनर्जी खुद परेशान होंगी मोदी जी से, वो क्या बोलेंगी कि मैं खुद एक ग्लोरीफाइड म्यूनिसिपैलिटी हूं, मैं राज्य तो हूं लेकिन मुझे खुद केंद्र ताकत नहीं दे रही, मैं क्या नीचे दूंगी। इन राज्यों में डर रहेगा कि अगर विकेंद्रीकरण कर दिया लोकल लेवल पर, आपने ताकतें दे दी, तो ये लोकल लेवल की राजनेता उठकर आपको ही पछाड़ देंगे, हटा देंगे। आरबीआई ने इसी बारे में इसी साल फरवरी 2024 में कुछ आंकड़े बताए हैं, कुछ ग्राफ बताए हैं। एक बार नजर इन आंकड़ों पर, ये ग्राफ बताता है कि कितना राजस्व पंचायतों का 2022-23 में मिला है और सबसे ज्यादा केंद्र सरकार के अनुदान से ही राजस्व मिला है और किसी चीज से कोई राजस्व नहीं मिला। जर्मनी में इसका ठीक उल्टा होता है। जर्मनी में 95% ग्राम पंचायत अपना खुद का राजस्व खुद बनाती है।
एक और डेटा ये बता रहा है एवरेज रेवेन्यू पर पंचायत इन 2022-23। यहां पर भी सेम बात है, औसतन राजस्व केंद्र सरकार से ही आ रहा है। एक ये बता, बता रहा है कि परसेंटेज के टर्म्स में ज्यादातर जो केंद्र सरकार के अनुदान है वहां से 80% राजस्व पंचायत को मिलता है। मतलब खुद टैक्स करके सरकार लोगों का ये अपना पेट भर ही नहीं सकते। अब केंद्र सरकार पर निर्भर रहोगे तो मोदी जी को, अमित शाह को क्या पता होगा कि तेलंगाना के एक गांव की क्या जरूरत है विज़-अ-विज़ पंजाब के एक गांव की क्या जरूरत है। वो तो सबको एक जैसा मानेंगे, वन साइज फिट्स ऑल। फिर अलग-अलग जरूरतें आपकी पूरी कैसे होंगी? ऐसे ही देख लीजिए यहां पर ये एवरेज रेवेन्यू पर पंचायत स्टेट्स का बता रहा है कि अलग-अलग पंचायतें कितना औसतन यहां पर अलग-अलग राज्यों के हिसाब से रेवेन्यू लेकर आती है। सबसे ज्यादा देखिए केरला और वेस्ट बंगाल है, क्योंकि वेस्ट बंगाल में भी पंचायत प्रा-, राज्य प्रणाली अच्छे से लागू की गई है। वो ममता बनर्जी का तो ऐसे ही एक, आ, चुटकी लेने के लिए एक स्लैंग था। तो एक्चुअल में केरला और बंगाल में कम्युनिस्ट पार्टियों का भूमिका रहा है इसमें ज्यादा से ज्यादा विकेंद्रीकरण लोकल लेवल पर करने के। और उसके बाद कर्नाटका है जो कहीं हद तक, कर्नाटका, असम, बिहार जो कुछ हद तक अपने रेवेन्यू, अपना राजस्व पंचायतों का कर पाते हैं, लेकिन बाकी सब नहीं कर पाते, पूरा निर्भरता केंद्र पर। और ये एक फाइनली कहा जा रहा है कि कैसे जो पंचायत का राजस्व है वो राज्य सरकार के खुद के राजस्व पर भी बहुत ज्यादा निर्भर है। जैसे यूपी में देखिए राज्य सरकार पर बहुत निर्भरता है, जम्मू कश्मीर में, हिमाचल में, छत्तीसगढ़ में पंचायतों की राज्य सरकार पर बहुत निर्भरता है। और राज्य के राजनेता कभी इन्हें उठने ही नहीं देंगे। क्यों? राजनीति है भाई साहब, राजनीति में तो ये सब चलता ही है। तो किया क्या जाए, सबसे पहले इन्हें टैक्स के लिए स्वायत्त बनाया जाए, इनकी क्षमता बढ़ाई जाए, इनके लोगों की जो यहां पर चुनाव होके आ रहे हैं, चाहे आरक्षित या गैर आरक्षित सीटों में, इनकी कैपेसिटी बिल्डिंग, क्षमता वृद्धि करके इन्हें ऐसा बनाया जाए कि ये लोगों को अपने खुद के क्षेत्रों में टैक्स कर सकें और उस कर से अपने खुद का, अपना खुद का विकास कर सकें। जब ये टैक्स लेंगे लोगों से तो लोग इनसे जवाबदेही मांगेंगे कि तुम खाली क्यों बैठे हो सरपंच, पंचो तुम खाली क्यों बैठे हो, तुमने हमसे कर वसूली की है, तुम काम क्यों नहीं करके दे रहे हो। ये जवाबदेही क्षेत्रीय स्तर पर इंश्योर करना कहीं ज्यादा आसान है कंपेयर टू केंद्रीय स्तर पर। और उसके बाद इनका प्रशिक्षण करना। मोदी जी ने एक अच्छी चीज की थी, राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान। इस टाइप के अभियान टाइम टाइम पर, समय समय पर चलाते रहो, लोगों को और ज्यादा अवेयर विकसित करते रहो, जागरूक करते रहो, और साथ साथ केंद्र अपनी खुद ताकतें छोड़े राज्य सरकारों पर, ताकि राज्य सरकारें सिक्योर हो कि हाँ हमें ताकतें छोड़नी है नीचे वाले लेवल्स के लिए। तो जो सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन ने कहा था, प्रशासनिक सुधार आयोग, दूसरे ने जो कहा था कि प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी, सब्सिडियरिटी के मूल को फॉलो करो, नीचे के स्तर पर जो चीज सुलझाई जा सकती है उसको ऊपर के स्तर पर नहीं ले जाओ, नीचे ही सुलझाओ। ये सब आपको यहाँ पर सुझाव फॉलो करने की जरूरत है और ये सारे सुझाव से हम वो स्थापित कर सकते हैं जिसका ड्रीम हमारे राष्ट्रपिता ने देखा था। आपको क्या लगता है इस टॉपिक के बारे में बताइए कमेंट बॉक्सेस में, और क्या-क्या सुधार और क्या-क्या समितियां हैं और क्या-क्या तथ्य हैं, सारे बताइए। Thank you so much people, stay connected, keep preparing.